नमस्कार मित्रों, जै मातादी, मातारानी की किर्पा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं मत्रों मनुस्य के जीवन में ग्रोहों के बदलने के अनुसार मनुस्य का जीवन, मनुस्य का सुख, मनुस्य का दुख, मनुस्य के साररी कश्टों सथा, मनुस्य के मानसिक और सुख सांति के प्राप्ति ग्रोहों के अनुसार ही होती है ऐसे में भगवान की गिर्पा मनुस्य के जीवन में प्राप्त खरना बहुत अच्छा होता है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय बच्छों, आपके ग्रहों के इस्टितिया कैसी है? आपका समय, दिन्चरिया और आपका स्वास्त कैसा है? धन के इस्टितिया कैसी रहेंगी? बैपार के इस्टितिया कैसी रहेंगी? वैपार, वैविसाय, करियर और लव लाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली है भगवान स्रीहरी विश्णुजी की पूजा उपासन किस प्रकार से करके धन दोलत की प्राप्ति कर सकते हैं रुपय फैसे में प्रभुत्री कर सकते हैं और आप अपने सभी दुस्मनों को प्राजित कर सकते हैं धन की देवी माता लग्विजी की पूजा उपासन करके इस प्रकार से उनको प्रसन न करके आप अपने घर धन की देवी माता लग्विजी को बूला सकते हैं मित्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विष्थार से वीडियो को आखरित दीखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से बिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें तुमित्रों ग्रुम के चाल ये इसारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाले समय मिस्रित परणाम दायक रहेगा कई मामलों में आपको सब्पलता मिलेंगे आपके मेहनत से कारिब सिद्धी की प्राप्ति होंगे आपके सी धार्मिक ज्यात्रा परजाने की बात मना सकते हैं लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसो को लेकर जो भी तंगिया चल रही हैं पैसो को लेकर जो भी आपकी अडचने आ रही हैं उन सभी से आपको चुटकारा मिलने वाला है भगवान स्रीहरी विस्मुजी की क्रिपा से आपको ऐस्वरी की प्राप्ति होंगी धन के छित्र में आपको सफलता मिलेंगी परिवारवालों का, रिष्टेदारों का और सगे सबंद्यों का आपको सहयूग मिलने वाला है मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप अगर संतान सुक से वन्तित हैं बहुत प्रियास करने के बाद भी, अगर आपको संतान सुखों की प्राप्ति नहीं हो रही है तो वह अब प्राप्त होने का इसारा दिख रहा है इस समय सूरी के रासी प्रिवर्दन होने की बिज detective आपके कारिश्यत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होंगी घर वाली फरिवार वाली और समाध वाली आपके इज़त करने वाले हैं आपके मान शम्मान में इज़त में बुरहुत्री होने वाली हैं दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं पुराने किसी मन मुटाव को दूर कर सक करियर के द्रिष्टी से भी आज का दिन मजबूती के साथ आपका साथ देगा। आपका तनाव रह सकता है लेकिन ये समय के साथ दूर होने वाला है मत्रों सावधान आगे की बातें रहस्मरी रहेंगी जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको ही जानना सुनना और समझना चाहिए इसलिए आगे की जानकारियों को आप पूरे ही गौर से सुने चंद्रमा रासी से द और ये आप के लिए तथा आपके परिवाज के लिए सुब़ फलताय करहेगा तो आपके मान सम्मन्न में परतिष्टा में विरदी होंगी मित्रों अगर आप बिरोजगार ही वख हैं कई सालों से, कई महीनों से, कई दिनों से आप रोजगार की दलास कर रहे हैं या फिर आप अपना स्वेंग का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं तो मित्रों रोजगार की शित्र में आपके किये गए प्रियास तो सारे के सारे फल आज आपको देनी वाले हैं कारिशित्र में भी आपको अच्छा कासा परिनाम की प्राप्ति होंगी आपके सी जौब या इंटर्व्यू को दिये हैं तो भी आज आज आपको अच्छे परणामों की फ्राप्ति करवा सकते हैं आपके नौकरे लगवा सकते हैं और कारिश्यत्र में भी आपका मन लगा रहेगा आज आर्थिक तोर पर आपका दिन मजबूत रहेगा घर के जरूरी कामों में हात बटाने की कोशत करें कुम्बरासी वालों रुके वे काम भी आज आज आपके पूरे हो सकते हैं जिससे की आपको खुस्यां मिलेंगे परिवार के बुद्रुकों के साथ आसरवाद लेकर कारे को करने का पूरा करें आपके सभी रुके पढ़े का बत्रों अगर आप आज घर से बाहर जा रहे हैं अगर आप घर से बाहर किसी भी काम को करने के लिए जा रहे हैं तो आज के दिन आप सभी देवी देवताओं को प्रणाम करके और अपने सारे पुर्वजों को याद करके वो प्रणाम करके घर से बाहर निकलें आपके सारे का कारिवाधाएं आपके जीवन में दूर होने वाली हैं कारिशत्र में भी आपको सफलता मिलने वाला है आर्थी तौर पर आज का दिन मजबूति के साथ रहने वाला है आप रुके वे कारे को भी पूरा होता हुआ आज देख सकोगे जिससे कि आपको कुछी के प्रापती करें आज आपका भाग्य और आपका नसीब दोनों साथ दिन वाला है इसलिए अगर आप प्रोपर्टी डीलर हैं और कहीं निवेश करने का प्रणाल बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह प्लान को पूरा कर सकते हैं और आप कहीं भी निवेश करने से पहले अच्छे से ज लेकिन बेवज़ बाद भी बाद में ना पड़ें बेवज़ नए सत्रू को बनाने की कुशिस न करें बेवज़ किसी के साथ बगजग या वेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवज़ आपके सत्रू पैदा होंगे जिससे कि आप इतने दाएं बढ़ेंगी इसलिए आपको सावधान रहने की जुरत होंगी आज आपके माता की स्वास्त में परिभरतन हो सकता है माता हफिता के स्वास्त काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी विमारे से द्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको चुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्त में पहरे से काफी जादा सुधार देखने को मिलेगा आज आपके सेहत काफी अच्छी रहेंगे आज लेकिन ही काम जरूर आपको करना होगा आज आप गो माता को हर अचारा और आप रोटी जरूर खिलाएं आपके सभी बिगड़े कारी बनेंगे कारिशत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ति होंगे जीवन साती के सहयोग से आप नई फ्रूपटी में निवेस कर सकते हैं आज रासी के स्वामी 12 भाव में रहेंगे जिसके कारण खर्षों में सीजी आएगी और मानसित तनाव भी बढ़ सकता है लेकिन ग्रहों के सुभसयोग की बज़े से कारण आपका भाग भी आपको साथ देने वाला है और फिछले कई दिनों से जो काम रूक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे आज आपके प्राक्रम अबड़ोत्री होंगे कोट का चाहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी जिससे आपका मन काफे प्रसन न रहेगा मित्रों अगर आप किसी भी काम को लेकर कोट का चाहरी में काफे लंबे समय से फसे हुए थे काफे लंबे समय से आप किसी योजना को बना कर प्रसन अलग अलग सवाल उठते रहेंगे उन सभी कारे को पूरा कर सकोगे जो भी आज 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 आ कारिशित्र में काफ़ी लाव होनी वाला है बैपार व्यवसाय और करियर को लेकर भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी कारिशित्र में भी आपके लाव प्राप्त होंगे आपके सहयोगी आपका सहयोग करनी वाले हैं और विबिन्य प्रकार की प्रस्तितियों से आपको चुटकारा मिल ले वाला है आपको लाव होगा आपके धन के छित्र में मान समान के छित्र में बढ़ोत्री होंगी नत्रों जो लोग औविवाहित हैं औविवाहितों के लिए भी आज का दिन बिहदी सुब रहेगा क्योंकि औव विवाहितों को विवाह के वहत्रिन प्रस्ताव मिलेंगे और यह प्रस्ताव आपके जीवन में सकल और सूरत सावित होगा कारिशत्र को लेकर भी आपके सारे योजनाय सपल होंगी आपके विभिन्न प्रकार के प्रस्टिव में पसेवे सारे कारे भी आज आपके पूरे पोने बाले हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि आज आज आप किसी गरीव को दान देने का प्रियास करें दान देने से आपके सभस्त प्रकार के समस्याओं से आपको तुटकारा मिलेगा और जिसे की आपका नाम बहुत ही फैलने वाला है नाम आपका गूंजने वाला है और कारे को लेकर भी आपके सारे समंद्धे भी काफे प्रसन्न होंगे मत्रों आज आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी छटे भाव में सनी और वरस्पती के साथ होंगे तथा चंद्रमा एकादस भाव में रहेंगे जिसकी वज़ा से आप कठिन पस्तितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे और विरोधियों का पसीना वी आप छुडवाने बाले हैं आप विहदित ताकत पर विहदियों सियार और विहदित फुर्तिवाद तरीके सिकारे को अंजाम देने बाले हैं आपका दिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जै मातादी अवस्तिय लिखें आपका दिन सुब हो मंगलकारी हो जमविन दुवासने